असलालेकूम कैसे हैं आप मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्ला का करम है और आज मैं बनाने चारी हूँ ड्रम मिस्टे एक चम्ची नमक ले लिया है ये इस पर लगा लूँगी इस तरह से बिस्मिल्ला रवाम रहीं और सिरका डाल दूँगी सफेर दो से तीन चम्मच और इसको म मिलाके अच्छे तरीकी से थोड़ी देर के लिए रख दूँगी ये मैंने तिका मसाला ले लिया है इसमें थोड़ा सा पानी मिलाके और एक चम्मच मैदा मिला लिया था और अब इसमें दो चम्मच में दही के मिला लूँगी और एक चम्मच मैंने अधर प्लसन का भी मिल अब यह मिला लूँगी और इसको अच्छे तरीके से मिला लूँगी ताकि इसके अंदर जजब हो चाहे चिकन के अंदर मसाला लगा दिया और अब मैं इसे घंटी के लग दूँगी ति मैं बताऊंगी आगे यह क्या करती हो मैं 2 हो दूगा है दूगा है तोधि से मसाला लगा था को अब मैं इसे बीज़िक चूळा दूगी चूला मैंने आउर करते हैं और मैं हलका सा तोल डाल दूँगी और अब में एक एक करके यहाँ मैं मता जाओग प्रृति हास्छे जाओicial आघाञा ज़़ए क्कुष्ट करें नहीं करें अब जो यह मसालब अच्छा वा था यह मैं सब इसके ओपर डाल दूँगी इस तरह से और इसमें जब हलका से अबाला जाएगा तो मैं इसे गलाने के लिए रख दूँगी दम पर इसमें हलका से ओभाला ज़िए है अब मैं इसे बिल्कुल हलकी आच पर रख दूँगी क्योंकि मसाले में आटा मिलावा है तो नीचे लग नहीं जाएग इसलिए बिस्मुलारमा रख दूगी आज मैंने बिल्कुल स्लो की है क्योंकि इसमें पानी नहीं है जब एक तरफ से गोल्डन हो जाएगा तो मैं इसको पलट दूगी 20 मिनाट लोगें अब मैं चेक कर लूँ गोश गला है कि नहीं ड्रम स्टेक्स मैंने चूला भी थोड़ा तेज कर दिया था कि मुझे उपर ढखने से शीशे पानी नजर आ रहा था तो अब पानी मैं इसको पुश करूँगी और यह थोड़े गोल्डन हो जाएगे भी जब यह गोल्डन हो जाएगे तो मैं आपको दिखाऊँगी पानी पुश को गया और माशाला देखें कितनी गोल्डन हो गी है और मैंने चूला बंद कर दिया है और अब मैं इसे कोईले का दम दूंगी मैंसे कोईले का दम दे दूंगी इसी में से तेल निकाल के और इसके पर हलका सटाल दूंगी और यह ध़कना लगा दूंगी पांच मिनट तक ध़कना लगा रहेगा पांच मिनट हो गए, अब मैं डखन नटा रही हूँ माशालला, माशालला ड्रम स्टिक्स बहुत खुबसूरत लग रहे हैं, माशालला और टेस्ट भी बहुत अच्छा होगा, इंशालला आप भी जरूर ट्राइ करें और बनाएं और अगर मेरी रेस्पी आपको अच्छी लगे, तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और अपनी दौाओं में मुझे हमेशा याद रखें अब मैं डिशाउट करूँगी, ठीक है, अल्लाहाफेश